Welcome, स्वागत है सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्टडी विथ मी में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं लेटेस्ट जो vacancy आ रखी है बिहार में, जज की vacancy आ रखी। जज तो आप समझते होंगे कि कितना सम्माननीय और कितना ओहदे वाला पद होता है। अगर कोई जज आमने सामने से निकलता है तो यहाँ तक कि आईएएस की गाड़ी तक स्लो कर दी जाती और एक जज की गाड़ी तक निकलने दी जाती। तो भारत में एक जज की वैल्यू बहुत ज़्यादा एक सम्मानीय पद है, बहुत ही सम्माननीय पद है और इसकी वैकेंसियाँ रेयरली मिलती हैं। रेयरली का मतलब बहुत कम। अब मैं जब से ये वीडियो डाल रहा हूँ, करीब करीब छः महीने हो गए, तो इसमें हमने पहली बार मैं ये कोई जज की vacancy डाल रहा हूँ बिहार में निकली। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी कम वैकेंसियाँ निकलती हैं और कितने ये महत्वपूर्ण पद होते हैं और कितने सम्मानीय पद होते हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसके लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए, ज़रूर मेहनत कीजिए, आप अपनी पूरी जदोजहद, पूरी जान लगा के मेहनत कीजिए। शायद अगर कहीं कोई आपकी पीढ़ी में आपके आसपास तक कोई जज हो गया तो आने वाले ये समझ लीजिए कई पीढ़ियाँ तक अच्छे से जीवन यापन करेंगे और आपका जीवन तो अच्छे से होने ही वाला है, सम्माननीय होने ही वाला है। तो चलिए हम अपनी इस vacancy में चर्चा कर लेते हैं बिहार जज के बारे में। भाई इसकी क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशंस हैं, मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, आपकी एज कितनी होनी चाहिए और आपकी जो है ना फॉर्म फीस वगैरह कितनी लगने वाली है, ये सारी चीज़ें चर्चा करेंगे। एग्ज़ाम कब होने वाला है ये भी चर्चा करेंगे। एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होने वाला है ये भी चर्चा करेंगे। एग्ज़ाम में जो सब्जेक्ट आने वाले हैं वो क्या आने वाले हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि हम सब कुछ चर्चा करने वाले हैं। और एक आप काम करने वाले हैं क्या कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो without any delay you must subscribe my channel. और एक उससे भी ज़रूरी बात कि बेल आइकन की बटन तो दबा ही दो। उससे क्या होगा कि जैसे मैंने vacancy की भर्ती डाली वैसे ही आपको पता लग जाए कि भैया ये फला चीज़ में इतनी vacancy आ रखी है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसी दिन से तैयारी शुरू, फॉर्म भर के काम शुरू। क्योंकि डिले की कोई बात ज़रूरत है ही नहीं बिल्कुल, क्योंकि कंपटीशन आज की दुनिया में बहुत ज़्यादा हो गया है। तो इसलिए सब्सक्राइब के साथ साथ जो घंटी का बटन है, बेल आइकन जिसे कहते हैं, उसे भी दबा लो। अब हम काम की बात करते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग ने, क्योंकि ये जो भर्तियां हैं ये लोक सेवा आयोग ही अपनी जारी करते हैं, ये एक अच्छी वैकेंसियां हैं तो लोक सेवा आयोग ही इन vacancy को जारी करेंगे। तो ये देखेंगे बिहार लोक सेवा आयोग ने जारी कर दी हैं। अगर आप ऑफिशियल जाके देखना चाहते हैं तो W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर आप देख सकते हैं। कितने पद हैं भैया? तीन सौ उनचास, थ्री फोर्टी नाइन, करीब करीब साढ़े तीन सौ पदों की भर्ती है। ये बम्पर भर्ती कहेंगे भैया, साढ़े तीन सौ पद बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अनारक्षित के लिए एक सौ पचहत्तर, ठीक है। महिलाओं के लिए अनुमान पदों की संख्या, अरे भाई ये तो बहुत ही बढ़िया काम कर दिया। बासठ पद जो है ना अनारक्षित में, अनरिजर्व मतलब जनरल पदों के लिए बासठ पद महिलाओं के लिए। अगर आपने भैया एल एल बी वगैरह कर रखी है और आप महिला है तो ज़रूर अप्लाई करिए भाई इसके लिए, क्योंकि आपके लिए इतनी <coughs> vacancy रिजर्व है, ऑलरेडी रिजर्व है, महिलाएं चाहिए चाहिए इतनी। तो और अनुसूचित जनजाति के लिए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के लिए सारी सारी इन्होंने दे रखा है रिजर्वेशन। और टोटल किसमें कितनी सीटें ये सब दे रखी। टोटल हमारी साढ़े तीन सौ, वही थ्री फोर्टी नाइन सीटें हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं, थोड़े से आगे चलते हैं।
शैक्षिक योग्यता के बारे में हम बात कर लेते हैं क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय संस्थान से विधि स्नातक अथवा समतुल्य स्ना विधि स्नातक का मतलब क्या होता है बच्चों? ग्रेजुएट, वो भी law से, मतलब विधि का मतलब law अंग्रेजी में कहते हैं, मतलब कि आपको एलएलबी वगैरह होनी चाहिए, एलएलबी एलएलएम वगैरह होनी चाहिए। अगर ये आपके पास शैक्षिक योग्यता है तो आप इसके लिए फॉर्म डाल सकते हैं, ठीक है। शैक्षिक योग्यताओं के लिए विभिन्न महाविद्यालय संस्थानों विद्यानुदान निर्गत उपाधि के संबंध में उम्मीदवारों को महाविद्यालय संचार और विश्वविद्यालय के समक्ष द्वारा हस्तांतरित यह प्रमाण पत्र देना आवश्यक होगा कि संबंधित शिक्षण सत्र में उच्च उक्त महाविद्यालय संस्थान विश्वविद्यालय को बार काउंसिल ऑफ इंडिया से मान्यता प्राप्त है, उक्त प्रमाण पत्र के अभाव में अस्वीकार कर दिया। मतलब कि आपने किसी मान्यता प्राप्त स्कूल से, कॉलेज से आपने ये एलएलबी और एलएलएम की डिग्री उपाधि ली हो। कुल मिला के बात इतनी है। उम्र सीमा की बात कर लें, आपकी कितनी उम्र होनी चाहिए? 22 वर्ष से अधिक व 35 वर्ष से कम होनी चाहिए। और बाकी जो है ना महिला अभ्यर्थियों के विकलांग श्रेणी अनारक्षित महिलाओं के लिए उक्त वर्ग की 40 वर्ष से कम और 22 वर्ष से अधिक होना चाहिए, मतलब उनके लिए थोड़ा सा रिजर्वेशन है। अगर आप जनरल है तो आपकी उम्र कितनी होगी बच्चों? 22 से 35 साल तक जनरल वालों के लिए, और बाकी जिनकी छूट है उनकी तो छूट है ही है मान लो। अब हम आगे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। चार नंबर में क्या है, दो आपके पेपर होने वाले हैं। देखिए, कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार की अधिसूचना दिस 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 के आलोक में अभ्यर्थियों की संख्या में अत्यधिक वृद्धि होने की स्थिति में प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा के दो प्रश्न पत्र होंगे। अगर बहुत ज़्यादा अभ्यर्थी इसमें फॉर्म देते हैं, फॉर्म भरते हैं, एग्जाम में पार्टिसिपेट होना चाहते हैं, दो दो में होगी। तो प्रथम प्रश्न जो होगा वो सामान्य अध्ययन का पूर्णांक सौ होगा। जो द्वितीय प्रश्न पत्र होगा विधि, विधि का मतलब law से जो आपने एलएलबी की पढ़ाई की उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क के पूछे जाएंगे, ठीक है। अब ये देख लो <clears throat> जो है ना आधारित होगा प्रारंभिक परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे जो वस्तु बहु बहुविकल्पी होगा, मतलब कि एक क्वेश्चन होगा, चार उसके ऑप्शंस होंगे, इसकी कंप्यूटर कार्यान्वयन की जाए, उस दोनों प्रश्न की सूची वही होगी। जो लिखित परीक्षा में सामान्य ज्ञान सामान्य के प्रश्न विधि सामान्य ज्ञान एवं सामान्य के लिए निम्न की जो सामान्य ज्ञान उसके अंतर्गत ये सब चीज़ें पूछी जाने वाली हैं। आप इसमें डिटेल में वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम आगे चलते हैं। चयन का आधार, चयन का आधार क्या है कि नियुक्ति हेतु चयन लिखित परीक्षा तथा साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर बनाया जाएगा। मतलब कि जो रिटर्न आपका एग्जाम होगा, इसके बाद आपका क्या होगा, इंटरव्यू होगा, फिर दोनों के बाद मेरिट बनेगी। मेरिट बनने के बाद आपको, अगर आप मेरिट में आ जाते हैं, तीन सौ उनचास नंबर तक आपका मेरिट में स्थान आ जाता है, तो आप जज बनने के लायक हैं, आपको जज बनाया जाएगा, ठीक है। तो परीक्षा के ऐच्छिक विषय किसी तीन विषयों को चुनकर वैकल्पिक देना होगा, आप ये भी वैकल्पिक चुन सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आरक्षण के लिए ऑनलाइन आवेदन पर इंगित कॉलम में आरक्षण का दावा नहीं करने पर आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अगर आप किसी आरक्षित कैटेगरी से आते हैं तो भैया आप अपना दावा जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको आरक्षण मिल जाए, ठीक है। आरक्षण कोड के बारे में ये देखो, अनुसूचित जनजाति इन सब के लिए आरक्षण कोड है, आप उसमें भर दीजिएगा जिससे कि आपको आरक्षण मिल जाए। शुल्क के बारे में चर्चा कर लेते हैं।
महिला उम्मीदवारों, <clears throat> राज्य की स्थायी निवास सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिला उम्मीदवारों के लिए एक डेढ़ सौ रुपये, मतलब डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। और जो जनरल वगैरह के लिए उनके लिए कितनी फ़ीस है, छः सौ रुपये। <clears throat> ये देखिए छः सौ रुपये। तो आप शुल्क निर्धारित है और ये सब आप पे करना पड़ेगा जब आप फॉर्म फ़ी भरेंगे, ठीक है। तो ये हमने देख लिया इतना। अब हम आगे देख लेते हैं, शुल्क भुगतान की रसीद सुरक्षित रखें, बैंक में आपको ये जमा करना पड़ेगा तो उसकी रसीद आप सुरक्षित रखें, ठीक है। और इसके बारे में थोड़ा सा हम देख लें, पंजीकरण जो डेटें वगैरह हैं, कब फॉर्म शुरू होंगे कब ख़त्म होंगे, रजिस्ट्रेशन पंजीकरण आपके कब से शुरू हो जाएगा, ये है आठ तारीख से, मतलब कि आठ सितंबर। अभी कितनी चल रही, छः आठ तारीख है, तो आठ तारीख से आपका ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि तीन दस, मतलब कि तीन अक्टूबर, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि नौ अक्टूबर, जीरो नौ अक्टूबर, ठीक है बच्चों, अक्टूबर। तो हमने इसमें जान लिया इस अपने इस वीडियो में कि हमारी एजुकेशन आप इसमें देख सकते हैं, सारी चीज़ें लिख रखी हैं। उम्मीदवार बोर्ड पर नाम, तिथि, उपरांत बैंक में परीक्षा शुल्क जमा करेंगे, मतलब कि <clears throat> ये आवेदन में अंकित ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सब कुछ सुरक्षित रखना पड़ेगा। मात्र रजिस्ट्रेशन पर भुगतान ये नहीं माना जाएगा, पूर्ण रूप से ऑनलाइन आवेदन भर दिया तो पहले तो आपको ऑनलाइन आवेदन करना, रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, फिर उसके बाद में सारी जो फ़ोटो, पैसे, हर चीज़ ये सब करना पड़ेगा, आपको फ़ोटो लगानी पड़ेगी, अपनी सारी डिटेल्स भरनी पड़ेगी। पहले क्या करना पड़ता है, आजकल कोई भी फॉर्म आता है तो सबसे नंबर पर बात वो होती है, सबसे पहले आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन हो गया तो आपको जो यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाता है। फिर उसके बाद क्या दूसरे नंबर पे क्या इसमें क्या कर रहा है कि डेबिट कार्ड उससे पैसे कट नहीं हो रहे हैं, तो आपको क्या किसी बैंक में जाके आपको इतने छः सौ रुपये का आप जो जमा करना पड़ेगा। फिर उसके बाद एक नंबर मिलेगा, आप वो नंबर इसमें डीडी नंबर वगैरह डाल सकते हैं। फिर उसके बाद आप अपना सारा का सारा फॉर्म सेकेंड स्टेज में भर सकते हैं। फॉर्म उसमें क्या होगा, आपकी फ़ोटो, आपके सिग्नेचर्स, आपकी सारी घर का पता, आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी एलएलबी की क्वालिफिकेशन, आपने जो जो कर रखा है सारा फॉर्म भरने के बाद सबमिट हो जाए, तब लास्ट में आपका फॉर्म सबमिट होगा। ये इसकी प्रक्रिया होती है। और रजिस्ट्रेशन करने के लिए किस में जाएंगे, जो मैंने सबसे पहले वीडियो में ऊपर वेबसाइट बताई थी, आप उसमें जाके रजिस्ट्रेशन अपना कर सकेंगे, ठीक है। और ये भर्ती अभी से नहीं शुरू हुई, ये भर्ती कब से शुरू हो जाएगी, आठ तारीख से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मतलब कि दो दिन बाद मेरा वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो आप दो दिन बाद इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ये एक बहुत ही बेहतरीन vacancy है, जज की vacancy आ रखी है, और आप ज़रूर इसके लिए तैयारी कीजिए और ज़रूर जज बनिए, और जिससे कि जो है ना कि देश भी आगे चले, जल्दी से जल्दी केसों का निपटारा हो सके। वैसे भी इतने सारे केस पड़े हैं कोर्ट में, और जल्दी से लोगों को न्याय भी मिल सके और भारत प्रगति की तरफ आगे बढ़ सके। तो हम इसी उम्मीद के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई vacancy के साथ में किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए वंदे मातरम।